आप शिव जी के मंदिर में कैसी पूजन करती हो ना करो और आपकी पडोसन से निवेदाने कि आपकी पडोसन को देखकर पूजन मत करो आपकी पडोशन को देखकर पूजन मत करो कि उसने कंकु चड़ाया है तो में भी चड़ाऊंगी उसने चंदन चड़ाया है तो में भी चड़ाऊंगी उसने जावल चड़ाया है तो में भी चड़ाऊंगी उसने कमल गट्टे चड़ाया है तो में भी चड़ाऊंगी अब त चिडचिड करके वो काली मिर्च ले भी आया चिडचिड करके गुष्सा करकर अगर उस्ने थोड़ा वो समान तुम्हे लाकर भी दे दिया और वो समान कि अंग तुम that jeей को चढ़ाऊगी तो भग्वान संक्र करेंगे। क्या जब की बोलो जुकार कुना नहीं करें यह प्रेयम से लेकर आता ना तो भगवान सीखרג लिए कि उसने हैं बस लाता ना तो भगवान सीखर कर लए और प्रेम से लाया इनहीं ना कि अब यह माता है बेठी हैं कि सावन के महिने में हम कि पार्थी श्विलिंग का पूजन कराते हैं कि अब कई माता है ऐसी है कि वह सामान में अपने पती से नहां करके थे सुनों समी पत्र लाखे दो ट्रां भाट पती गुस्टा कर जाए बेठे गुस्टा कर जाए बेटे चिड़्चडए हो जाए तो श्यु महापुरान की कठा कथा कहती है और फिर एक काम करो अगर कमल जठा नहीं है तो चावल का दाना समर्पित कर दो काली मेर्च नहीं है चावल का दाना समर्पित कर दो आगर लोंग नहीं है चावल का दाना समर्पित कर दो पर कोई चिड़ चिड़ होकर कोई समान ला कर दे और वो संकर जी को चड़ाव वो मेरा शिव सिकार नहीं करता प्रेम वश आया हो प्रेम वश आया हो प्रेम वश एक पत् गुरुजी कि गर के मंदिर में शिवलिंग और शिव परिवाद दोनों एक साथ रख सकते हैं उंतर भगवान की मूर्ती नहीं चंकर भगवान का शिवलिंग होना चाहिए क्या होना चाहिए शिवलिंग और शिवलिंग है और कई लोग कहते हैं गुरुजी अब हमारे पास में शिवलिंग है तो क्या नंदी भी रखना जरूरी है तो श्युमहापुरान की कथा करती है घर के अंदर शिवलिंग अगर रखा हुआ है कि घर के अंदर शिवलिंग अगर रखा हुआ है तो नंदी हो तो ठीक नहीं हो तो आप और हम जब बाबा को रोच प्रणाम करते हैं तो हम भी नंदी से कम नहीं होते हैं कि आप और हम बाबा के उपासक हैं अब कहा शिवलिंग रखें तो क्या साथ में पार्वती जी रखना जरूरी है कारती के रखना जरूरी है कि गणेज जी रखना जरूरी है तो गणेज जी तो सब के घर में पहले से रहते हैं कि बोलो साहिय कहलाओं कम जरा भर पारवति जी की माते ही तो ल होती ही है मात जी का फोटो जित्र होगा कुछ न कुछ माता के स्मरण होगा और नहीं होगा तो जो शिविलिंग होता है आपको भी बढ़नन किया जैसे ये जलाधारी कि ये शिवलिंग ये पानी बेरा या गणे जी कार्तिके अशक सुंदरी भार्वती जी शंकर जी मतलब पूरा की पूरा परिवार देवदिद्य महादेव का शिवलिंग के रूप में विराजवार अब अगला प्रश्ना आता है कि घर के मंदिर में पीतल का शिवलिंग रखना उचित है कि नहीं है कि किसी धातु का शिवलिंग या किसी पदार्थ का शिवलिंग रखना उचित है कि नहीं है देवदिद्य महादेव की पवित्र कथा करती है यदि आप अपने जीवन में एक वार लिंग श्युमा पुरान अगर सुनेंगे यह लिंग पुरान को आप पड़ेंगे बजार में से लाकर गीता प्रेश की लिंग पुरान का अगर वर्णन करेंगे तो उसके अंदर यश्यू महापुरान के अंदर वर्णन किया गया भगवान विश्मूं स्पानद्र нас विया गरुण आ तेटिस कोटी देवी देवताओं ने सब ने अपने अनुकूल शिवलिंग का निर्मान किया, किसी ने पीतल का, किसी ने लकडी का, किसी ने पार्थिव का, किसी ने मोती का, किसी ने चांदी का, किसी ने तांबे का, किसी ने लोहे का, किसी ने माखन का, किसी ने दाही का, कि इसी नैंए अनिय चरहा के शिवलिंगों का निर्मान किया, तो शिव पुरान कहती है। तुम्हारे घर में पीतल का मी आख शिवलिंग ऊस्पाइबु का मी आख सकते हो, बनटी का मी आख शिवलिंग।। सब्छानि चीनि का मी आख सकते हो, लकडी का isleatring hно, तो भी रख सकते हो, पथन का शिवलिंग है, तो भी रख सकते हो, पारत का शिवलिंग है, तो भी रख सकते हो, इस फार्टिक का शिवलिंग है, तो भी रख सकते हो, तुमारे पास में जैसा शिवलिंग है, वैसे तुम पूजन करो, मेरा महादेव उसमें भी प्रगठो कर, भाव से स्विकार करना है इसमें कोई भैद में है कि वो जो शिविलिंग में आपके पास है तो उसका फूटाना करें जो शीभलिंग आपके करीब में आप उसकी अराधना करें, जो शीबलिंग आपके नस्दीक में है आप उसकी अराधना करें, आप उसका पूजन करें, और तेरी पूजन को भगमान बना मनमन अदिर खेफा ant मकान बनाने के लिए प्लाट की जरुवत पड़ती है रिटन नहीं आ रहा है मकान बनाने के लिए जम के बोलो जरा प्लाट की जरुवत पड़ती है और भगवान को अपने घर में बुलाने के लिए केवल निर्मल मन की जरुवत पड़ती है अच्छे दिल की जरुवत मिल मेरा उघरदानी प्राप्त हो जाए निर्मल मन सो मोही पावा मोही छल छिद्र कपट ना भावा निर्मल मन जाए कि कैसे आएंगे प्रभू कैसे आएंगे प्रभू कैसे आएंगे प्रभू मन का मेल नहीं है धोया कैसे आएंगे प्रभू कैसे आएंगे प्रभू कैसे मेरी जीजियों गरकी तो जाडू लगा रह रही हो गर्वाजां साथ कर रही हो घर की जाडू भी लगा रही हो दरवाजा भी साफ कर रही हो सब कुछ कर रही हो घर में पोच्छा भी लगा रही हो जाडू भी लगा रही हो पोच्छा भी लगा रही हो घर भी साफ कर रही हो परिमांदारी से बोलना मन के अंदर लिए किसी के परती बेरभाव रख रही हो मेरी जयठानी ने ये कर दिया देवरानी ने इसा कर दिया सांस निवेसा कर दिया विरिष्थेदार हो ने इसा कर दिया अब तुमने जाड़ तो खूब लगाई पोछा olv Var गाया तुमने सफाई भी बहुत करी और मन साफी नहीं कर पाई तो इमानदारी से बोलो बोले ना जी आएंगे अरे बोलो तो जमके है नहीं है कि भरदाय तो साफ करो कि मन तो साफ करो कि गोरा कुमार की मा माता जी और गोरा कुमार के पिता जी दोनों की अराधना करने का तरीका अलग अलग कि दोनों का तुम जैसे रिजाना चाओ इसे रिजाओ